नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Afghanistan के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल डेवलपमेंट के बारे में। पिछले कई महीनों से Afghanistan में पॉलिटिकल क्राइसिस चल रहा था जो 16 मई को समाप्त हुआ है। Abdullah Abdullah और Ashraf Ghani ने एग्रीमेंट साइन किया है, दोनों ने गठबंधन या यूनिटी सरकार बनाने का निर्णय लिया है। तो इस एग्रीमेंट के बारे में जानेंगे और इसके पीछे पूरा बैकग्राउंड क्या है वो मैं आपको बताऊंगा और भविष्य में Afghanistan के सामने क्या चैलेंजेस हैं जिसके कारण ये एग्रीमेंट साइन हुआ है, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मुझे ट्विटर, इंस्टाग्राम या फेसबुक पर इन आईडीज पर फॉलो कर सकते हैं। मेरे सभी लेक्चर्स के पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। StudyIQ का स्मार्ट कोर्स यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा के लिए उपलब्ध है StudyIQ ऐप पर, तो आपको जल्द से जल्द गूगल प्ले स्टोर से हमारी ऐप डाउनलोड करनी है और इस कोर्स पर थर्टी फर्स्ट मई तक ईएमआई ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं। पिछले 10 महीने से Afghanistan में एक पावर वैक्यूम चल रहा था। दो बड़े-बड़े नेताओं के बीच में एक लड़ाई सी चल रही थी, एक कोल्ड वॉर चल रहा था और इसके पीछे रीजन है इलेक्शंस। तो ये दो बड़े नेता हैं Afghanistan के, ये हैं प्रेसिडेंट Ashraf Ghani जो 2014 से प्रेसिडेंट हैं और ये हैं Abdullah Abdullah जो पिछले कार्यकाल में सीईओ थे, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर का इनको पद दिया गया था। तो 2014 से 2019 के बीच में जो 5 साल का कार्यकाल था उसमें भी ये दोनों मिलकर एक सरकार चला रहे थे। इनकी पहले भी नेशनल Unity Government थी, क्योंकि उस समय का चुनाव भी काफी क्लोज था, 55% और 44% वोट्स दोनों को मिले थे और दोनों ने मिलकर ये तय किया, बेसिकली यूएस के दबाव में ये तय किया कि दोनों मिलकर सरकार चलाएंगे। 2019 में Afghanistan में चुनाव थे, ऐसा उम्मीद करी जा रही थी कि दोनों में से किसी एक को पूर्ण बहुमत मिलेगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। Ashraf Ghani को मिले 50% वोट और Abdullah Abdullah को मिले ऑलमोस्ट 40% वोट। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि Abdullah Abdullah ने यह आरोप लगाया कि Ashraf Ghani की पार्टी ने, उनके सहयोगियों ने चुनाव में बड़े स्तर पर धांधली करी है, बहुत ही फर्जी वोटिंग हुई है और इन्होंने कई कंप्लेन करी इलेक्शन कमीशन से। तो इलेक्शन कमीशन ने इनकी कंप्लेन्स को संज्ञान में लेते हुए जांच करी, सारे वोट्स को ऑडिट किया गया और ये प्रोसेस बहुत लंबा चला। आप देखिए, सितंबर में वोटिंग हुई थी, उसके बाद दिसंबर में जाकर प्रिलिमिनरी रिजल्ट्स अनाउंस हुए थे और फिर उसको फाइनली एक और ऑडिट के बाद 18 फरवरी को जाकर फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर किया गया और इस दिन ये डिक्लेयर हुआ कि Ashraf Ghani ही चुनाव जीते हैं। लेकिन इस बात को एक्सेप्ट करने के लिए Abdullah Abdullah अभी भी तैयार नहीं थे और 18 फरवरी के बाद दोनों ने अनाउंस कर दिया कि ये चुनाव हम जीते हैं और दोनों ने ही राष्ट्रपति पद की शपथ ले ली ऑन नाइन्थ मार्च। लेकिन एक मयान में दो तलवारें नहीं रह सकती, वैसे ही एक देश में दो राष्ट्रपति नहीं हो सकते। तो दुनिया भर के जो दूसरे देश हैं वो नेगोशिएशन करवाने आ गए। यूनाइटेड स्टेट्स जिसने 2014 में भी नेगोशिएशन कराया था, उसने Afghanistan पॉलिटिकल लीडर्स को धमकी दे दी कि अगर आप अपना क्राइसिस सॉल्व नहीं करते हो तो हम एक बिलियन डॉलर की एड तो घटा ही रहे हैं और भविष्य में और घटा देंगे अगर आप इसे टाइमली सॉल्व नहीं करते। तो ये वाला दबाव था। प्लस ऐसा कहा जा रहा है कि टर्की ने नेगोशिएशन किया है इस बार।
यूएस डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं था टॉक्स में, लेकिन गनी और अब्दुल्ला के बीच में ऐसा कहा जा रहा है कि शायद टर्की ने थोड़ा सा इंटरवेंशन किया है, ईरान ने भी थोड़ा सा इंटरवीन किया, लेकिन कुल मिला के ये वाले जो बातचीत है, ये राउंड्स ऑफ नेगोशिएशन थे, ये अफगान लेड थे। इन दोनों नेताओं ने ही आपस में बातचीत करी और डेढ़ महीने की बातचीत के बाद 16 मई को फाइनली इन्होंने अनाउंस किया कि हम एग्रीमेंट साइन कर चुके हैं, हमारा आपस में समझौता हो चुका है और दुनिया के सामने और Afghanistan के सामने एक पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइज की नजीर पेश करते हुए दोनों ने शपथ ली है इन their respective roles. लेकिन देखिए यहाँ पर मुझे Abdullah Abdullah ज्यादा खुश नजर नहीं आ रहे हैं। जितने भी फोटोग्राफ्स इस सेरेमनी के बाहर आए हैं इनमें सभी में ऐसा लग रहा है कि अब्दुल्ला शायद इतने खुश नहीं है, क्योंकि Ashraf Ghani फिर से राष्ट्रपति बन गए हैं and Abdullah Abdullah has agreed कि वो मानेंगे कि राष्ट्रपति केवल Ashraf Ghani है। तो इस डील में अब्दुल्ला को क्या मिला? तो देखिए, अब्दुल्ला कई सालों से ये कोशिश कर रहे हैं कि Afghanistan में शांति वार्ता हो, यहाँ पर पीस टॉक्स कंटिन्यूअसली आगे बढ़ती रहें और एक फाइनल शांति समझौता हो तालिबान और जितने भी ऑपोजिशन ग्रुप्स हैं जो लड़ाई लड़ रहे हैं उनके साथ। तो अब्दुल्ला को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है कि वो high council for national reconciliation के चेयरमैन बनेंगे। यानी कि बेसिकली ये काउंसिल जो है ये सरकार का वो विभाग होगा जो सारे गुटों से बातचीत करेगा और Afghanistan में एक लॉन्ग लास्टिंग पीस, शांति के लिए कोशिश करेगा। तो अब्दुल्ला यही चाहते हैं शायद कि उनकी लेगेसी ये रहे कि वो Afghanistan में सालों की लड़ाई के बाद शांति ला पाए। और Ashraf Ghani इस बार होंगे प्रेसिडेंट, तो सीईओ का कोई पद नहीं है जैसा पिछली बार था, चीफ एग्जीक्यूटिव का कोई पद नहीं है। और ये माना जा रहा है कि 2019 की जो डील है वो 2014 से कई गुना बेटर होगी, क्योंकि ये डील इन दोनों नेताओं ने आपस में नेगोशिएट करके वर्कआउट करी है। तो अगर इसमें कोई प्रॉब्लम आती है तो इन दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। पिछली बार ये क्या कहते थे कि अब ये यूएस ने करवाई है डील, तो यूएस को जिम्मेदार ठहराया जाता था कई बार जब भी कोई प्रॉब्लम आती थी। भारत ने भी Abdullah Abdullah से अपने राजदूत की मुलाकात करवाकर अपना सपोर्ट उन्हें भी जताया है। दिसंबर में जब चुनाव के रिजल्ट आए थे तो हमारे प्रधानमंत्री ने बधाई दी थी Ashraf Ghani को, ठीक है। इसका मतलब है कि हम Ashraf Ghani को सपोर्ट कर रहे थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है, दोनों सरकार में साथ में है, तो we need to be on good terms with both the leaders. तो ये मुलाकात शायद इसी तरफ एक अच्छा कदम है। ये पॉलिटिकल एग्रीमेंट Afghanistan के भविष्य के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। Afghanistan एक ऐसी जगह पर खड़ा है जहां पर या तो वो देश बिखर जाएगा आने वाले कुछ सालों में, या फिर वो हमेशा के लिए संवर जाएगा। देखिए, Afghanistan में 20 साल से अमेरिका इन्वॉल्व है, लेकिन फिर भी आज भी वहां आतंकवाद और हिंसा जारी है। कंटिन्यूअसली वायलेंस की खबरें आती है। आप शायद न्यूज़ रिपोर्ट्स अगर देखते हो तो आप देखेंगे कि मई महीने में ही कई बम विस्फोट हो चुके हैं, कई आतंकवादी हमले Afghanistan में हो चुके हैं। जब तक 10-20 लोग नहीं मरते तब तक तो ये न्यूज़ Afghanistan के बाहर भी नहीं आती है। एक दो लोगों को मारा जाता है तो वो न्यूज़ तो इंटरनेशनल मीडिया कवर ही नहीं करता है। तो अभी ये जो डील हुई है ये Afghanistan को स्थिरता की ओर ले जाएगी, क्योंकि जो दो बड़े एथनिक ग्रुप्स हैं ये दोनों लीडर उन्हीं को रिप्रेजेंट करते हैं। तो जैसे Ashraf Ghani है वो पश्तून है, तो जो सदर्न या ईस्टर्न Afghanistan है वहां पर पश्तून बहुत ज्यादा रहते हैं, तो उनकी तरफ से लीडर है गनी। और जो नॉर्दर्न Afghanistan है वहां पे ताजिक लोग रहते हैं, तो इन ताजिक एरियाज को रिप्रेजेंट करते हैं अब्दुल्ला। तो ये एक तरह से ज्योग्राफिक और एथनिक भी समझौता हुआ है दोनों के बीच में, साउथ और नॉर्थ Afghanistan कह सकते हो या फिर ताजिक और पश्तून्स के बीच में।
और अब इस पूरी डील का एक और इंपॉर्टेंस है कि जो यूएस ने तालिबान के साथ फरवरी के महीने में डील करी थी वो ऑलमोस्ट फेल हो चुकी है। तालिबान ने हमले रोके नहीं है, उन्होंने ये कहा था कि हम हमले रोक देंगे, बट हमले अनावरत जारी हैं। तो अब ऐसे में Afghanistan की जो लोकल गवर्नमेंट है उसी पर सारा दारोमदार है कि देश में शांति और स्थिरता लेकर आए। Afghanistan कई दशकों से लड़ाई, पॉलिटिकल केओस, गरीबी झेल रहा है और अब वहां पर कोरोना वायरस ने भी दस्तक दे दी है। पहले से ही सरकार के सामने एक बहुत बड़ा आर्थिक चैलेंज था। Afghanistan का ज्यादातर बजट जो है वो फॉरेन एड के माध्यम से चलता है, लेकिन अब दुनिया के सारे जो अमीर देश हैं उनकी इकोनॉमीज कोविड नाइन्टीन के कारण एक बहुत बड़ा हिट ले चुकी है। तो मुझे नहीं लगता कि आने वाले सालों में उतनी एड आएगी Afghanistan तक जितनी पहले मिलती रही है। हालांकि चाइना जैसे देशों ने बोला है कि हम Afghanistan को सपोर्ट करेंगे, बट स्टिल उतना नहीं सपोर्ट हो पाएगा, स्पेशली यूरोप के तरफ से जितना पहले होता था। तो फॉरेन असिस्टेंस कम होगा, आर्थिक स्थिति पहले से खराब है, health infrastructure is very less, और ऊपर से तालिबान अभी भी सीज फायर नहीं अनाउंस कर रहा है। तालिबान अप्रैल और मई के महीने में लगातार हमले करता रहा है और one of the most heart wrenching attack was on the maternity hospital. Kabul में एक महिला अस्पताल पर हमला किया गया था 12 मई को और इसमें 16 महिलाएं और 2 नवजात बच्चे मारे गए। मुझे नहीं पता कि दुनिया में वो ऐसी कौन सी थिंकिंग है जो ये कहती है कि आप कुछ घंटों की उम्र वाले बच्चे को गोली मार दो, या फिर जो महिलाएं प्रसव में थी उन्हें गोली मार दी गई हॉस्पिटल के अंदर। 40 लोग इस हमले के अंदर इंजर हुए थे, 26 were killed, 14 were gravely injured. वैसे आपको बता दूं कि तालिबान ने रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ली थी इस अटैक की। उन्होंने तो ये स्टेटमेंट जारी किया था कि हम इस तरह के हमले नहीं करते। यूएस ये कह रहा है कि ये हमला आईसिस की तरफ से किया गया था, क्योंकि Afghanistan में भी आईसिस का एक छोटा सा संगठन मौजूद है। लेकिन फिर भी जो मेजर ऑपोजिशन ग्रुप है इस वक्त अफगान सरकार के सामने जो चैलेंज पेश करता है वो है तालिबान। Afghanistan का बहुत बड़ा एरिया तालिबान कंट्रोल टेरिटरी के अधीन आता है इस वक्त, इसीलिए Ashraf Ghani ने आज ही अनाउंस किया है कि वो तालिबान के साथ बातचीत के लिए तैयार हैं। और आज सुबह तालिबान ने भी एक 3 दिन का सीज फायर अनाउंस किया है ड्यू टू ईद। Ashraf Ghani चाहते हैं कि इसी मौके का फायदा उठाकर तालिबान के साथ बातचीत शुरू करी जाए। लेकिन इन सभी डेवलपमेंट्स के ऊपर एक बहुत बड़ी तलवार लटक रही है और वो है कोविड नाइनटीन की। Afghanistan की आबादी है 3 करोड़ 90 लाख के आसपास, यानी कि 4 करोड़ से भी कम है। आप कह सकते हो कि भारत के एक राज्य जितनी आबादी है Afghanistan की। और वहां पर 10,000 केसेस आ चुके हैं एज ऑफ येस्टरडे, 216 मौतें हो चुकी है और ये रिपोर्टेड केसेस हैं, क्योंकि Afghanistan में ऑलरेडी हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ही पुअर है। अगर आप उसकी रैंकिंग्स देखेंगे तो इन्फेंट मॉर्टेलिटी में Afghanistan 168 रैंक पर आता है, मैटरनल मॉर्टेलिटी में 176, लाइफ एक्सपेक्टेंसी में 173। तो सालों से वहां लड़ाई चल रही है, लगभग 40 साल से तो कंटिन्यूस लड़ाई है। ऐसे में हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर ढंग से डेवलप ही नहीं हो पाया है और अब कोविड नाइनटीन हर डिस्ट्रिक्ट तक फैल चुका है। केवल ऐसा नहीं है कि काबुल जैसे बड़े शहरों में कोविड नाइनटीन है, every district every province has seen cases of COVID nineteen. तो अब ये सरकार के सामने सबसे बड़ा चैलेंज है। और अब तो कोविड इतना बढ़ चुका है कि तालिबान कंट्रोल टेरिटरीज में ये आतंकवादी संगठन भी अवेयरनेस फैलाने के काम कर रहे हैं। वो माइक पर जाकर अनाउंस कर रहे हैं गाँवों के अंदर कि लोग सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो करें और जहां पर भी हो सकता है वो अपने खुद के हॉस्पिटल भी सेटअप कर रहे हैं। तो स्थिति इतनी खराब है, लेकिन फिर भी तालिबान सीज फायर के लिए, लंबे टाइम के लिए सीज फायर के लिए एग्री नहीं हुआ है, वो अपने हमले कंटिन्यूसली जारी रख रहा है। इस कोविड क्राइसिस में एक बात अच्छी है कि भारत Afghanistan को कंटिन्यूसली सपोर्ट कर रहा है। हमने कई एच सी क्यू टैबलेट्स Afghanistan को दी हैं और जितनी हो सकती है मेडिकल सहायता हम Afghanistan की कर रहे हैं, लेकिन हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर Afghanistan का ऐसी हालत में है कि यहाँ पर कोविड नाइन्टीन अगर तेजी से फैला तो स्थिति बहुत ही खतरनाक हो सकती है। Thank you very much for watching this.